क्या आपने कभी गूथे हुए आटे से इस तरह से पानी में तलकर पूरियाँ बनाई हैं? अगर नहीं तो एक बार ज़रूर से बनाइएगा, क्योंकि यह रेसिपी आपको बहुत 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 ही ज़्यादा पसंद आएगी और आपके ढेर सारे पैसे भी बचेंगे। तो चलिए फिर रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। दोस्तों, इसके लिए हमने ये पहले से गूथा हुआ आटा ले रहे हैं। यह आटा ना हमने दोपहर में ही लंच के लिए गूथा था। फिर बच्चों ने बोला आज हम सिर्फ दाल चावल खाएंगे, तो हम वही आटा ले रहे हैं। अगर आपके पास गूथा हुआ बचा आटा नहीं है तो आप जैसे रोज़ डेली रोटी पराठे के लिए आटा गूँथते हैं ना, आप वैसे ही गूँथ कर तैयार कर सकते हैं। आटे की इस तरह से छोटी-छोटी लोइयां तोड़ लेंगे। जैसे रोटी या पूरी को हम बनाते हैं ना, बस उसी तरह से हमें बेल कर तैयार कर लेना है। रोटियों का साइज आप अपने पसंद से छोटा या फिर बड़ा भी रख सकते हैं, जैसे आपको आसान लगे। देखिए, हमने इसे कुछ इस तरह का पतला बेल कर तैयार किया है। आपको भी इतना ही पतला बेल कर तैयार करना है। इसको प्लेट में हम रख लेंगे। ऊपर से हल्का सा सूखा आटा छिड़क देंगे, ताकि जब हम दूसरी रोटी रखें ना इसके ऊपर, तो आपस में ये चिपके नहीं। आज की यह रेसिपी बहुत ही ज़्यादा शानदार होने वाली है और बिल्कुल नई भी। इस तरह की रेसिपी आपने कभी भी नहीं बनाई होगी और ना ही कहीं देखी होगी। तो इस वीडियो को आप पूरा ध्यान से देखिएगा। हमने अपनी फैमिली के हिसाब से चार पूरियाँ बनाकर रेडी कर ली हैं। पूरियों को हम यहीं पर रखा रहने देंगे और गैस की तरफ चलते हैं। इधर गैस पर हमने कढ़ाई चढ़ा दी है। कढ़ाई में हम ज़रूरत के हिसाब से पानी डालेंगे। पानी में हम थोड़ा सा नमक डालेंगे, इससे पूरियों के अंदर तक नमक चला जाएगा। पूरियाँ आपस में तलते समय पूरियाँ आपस में चिपके नहीं, इसके लिए हम यहीं पर कोई भी खाने वाला तेल दो चम्मच के करीब डाल देंगे और पानी में बढ़िया सा उबाल आने देंगे। आप एक बात का ध्यान दीजिएगा कि जब तक पानी हमारा तेज़ गर्म नहीं हो जाता है तब तक हमें कुछ भी नहीं करना है, नहीं तो हमारी रेसिपी बिगड़ सकती है। देखिए, अभी पानी बढ़िया सा उबलने लगा है। अब हम कढ़ाई में सबसे पहले एक पूरी डालेंगे और कुछ सेकंड तक रुक जाएंगे। कुछ सेकंड के बाद दूसरी पूरी डालेंगे। कुछ सेकंड रुकने से क्या होगा ना, हमारी पूरियां आपस में चिपकेंगी नहीं और हमें रेसिपी बनाने में कोई परेशानी भी नहीं होगी। दोस्तों, आपसे हमारी प्यारी सी रिक्वेस्ट है, अगर हमारी रेसिपी आपको थोड़ी सी भी पसंद आए तो प्लीज़ एक प्यारा सा लाइक कीजिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा। दोस्तों, यह पूरियाँ ना हमारी दो से तीन मिनट में ही पककर तैयार हो गई हैं। तो यहीं पर हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इन्हें निकाल लेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको दिखा रही हूँ, देखिए हमारी गलती की वजह से एक पूरी हमारी टूट गई है। तो इसे अलग निकाल कर रख लेंगे, इसे फेंकेंगे ही नहीं हम और इसी नाश्ते में हम इस्तेमाल कर लेंगे। तो आप ध्यान दीजिएगा, कि आपको स्पैचुला से रोटियों को बहुत ही धीरे-धीरे हाथों से चलाना होता है, नहीं तो ऐसे ही आपसे भी रोटियां टूट सकती हैं। इन्हें निकालने के बाद हम कोई साफ सुथरे किचन टॉवल से इन रोटियों के ऊपर का पानी हम सुखा लेंगे। यह सब करना आपको बहुत ही ज़्यादा झंझट लग रहा होगा, पर ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। यह बहुत ही आसानी से हो जाता है। जब पानी अच्छी तरह से सूख जाएगा तब हम एक रोटी लेंगे और इसको इस तरह से चकले पर रोल करेंगे। देखिए यह बहुत आसानी से रोल भी हो रहा है। रोल करने के बाद हम इसकी कटिंग करेंगे। तो एक चाकू लेंगे और इसको हाफ हाफ इंच या फिर उससे भी कम मोटाई में इसकी कटिंग करेंगे। देखिए कुछ इस तरह से। अब आपको समझ में आ गया होगा कि हम क्या बना रहे हैं। हाँ दोस्तों, आज हम बच्चों के लिए बच्चों का ऑल टाइम फेवरेट नूडल्स बना रहे हैं। बच्चे आज बहुत ही ज़्यादा खुश हो जाएंगे। यकीन मानिए बच्चों को यह बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। साथ ही यह बहुत ही ज़्यादा हेल्दी भी है। इसी तरह से हम सभी पूरियों को काट करके रेडी कर लेंगे। इस रेसिपी को आप कभी भी बना सकते हैं, क्योंकि इसके लिए ना आपको बाहर से कुछ भी लाने की ज़रूरत नहीं है। सभी चीज़ें हमारे किचन में हमेशा मौजूद रहती हैं। आप देख ही रहे हैं हमने सभी रोटियों को काट लिया है। तो क्या करेंगे ना, हाथों में हल्का सा तेल लगा लेंगे और इस तरह से इसके सभी लच्छे खोल लेंगे। तो इस तरह से हमारे होममेड गेहूं के आटे से पास्ता बनकर तैयार है। और इधर हमने सेम कढ़ाई को साफ करके गैस पर दोबारा से चढ़ा दिया है। कढ़ाई में हम दो चम्मच तेल डालकर गरम करेंगे। तेल हमारा बढ़िया सा गरम हो गया है। तो हम सबसे पहले छः से सात कलियां लहसुन की बारीक काट ली थी, इन्हें डाल देंगे। अगर आपको लहसुन खाना पसंद है ना तो ज़रूर से डालिएगा। इस रेसिपी में लहसुन का स्वाद ना बहुत ही बढ़िया जाता है। यहीं पर दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च भी डाल देंगे। इन दोनों चीज़ों को हम बस हल्का सा रोस्ट करेंगे। फिर एक बड़े साइज़ की लंबाई में कटी हुई प्याज भी डाल देंगे।
दोस्तों।
प्याज को हम बहुत ज़्यादा नहीं पकाएंगे, बस हल्का सा कच्चापन हटाएंगे। फिर ऊपर से कुछ सब्जियां भी ऐड करेंगे। एक गाजर जिसे हमने बारीक पतला काट लिया है, इसको डाल देंगे। और बिल्कुल थोड़ा सा बारीक कटा हुआ लंबाई में चुकंदर भी डालेंगे। आधा शिमला मिर्च जिसे हमने पतला पतला काट लिया है, इसे भी ऐड करेंगे। अगर आपके पास पत्ता गोभी है आप उसे भी डाल सकते हैं।
तो
इस तरह से थोड़ी-थोड़ी सब्जियां डालने से ना यह पास्ता हमारा बहुत ही ज़्यादा हेल्दी बनकर तैयार होता है। साथ ही स्वाद में और देखने में भी काफ़ी शानदार लगता है। सब्जियों को हम ज़्यादा नहीं पकाएंगे, बस तेज़ फ्लेम पर एक या दो मिनट ही पकाएंगे। दो मिनट के बाद गैस का फ्लेम धीमा कर देंगे और इसमें हम कुछ सॉसेस भी ऐड करेंगे। सॉसेस बच्चों को काफ़ी पसंद होती है ना। एक चम्मच टोमेटो केचप, एक चम्मच ग्रीन चिली सॉस और एक चम्मच ब्लैक सोया सॉस। दोस्तों, सॉसेस आप अपनी पसंद से कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। सभी चीज़ों को मिक्स करेंगे और जो हमने पास्ते बनाकर रखे हैं ना, वो भी ऐड कर देंगे। सभी चीज़ों को चलाते हुए थोड़ी देर के लिए भून लेंगे। पास्ते को और भी ज़्यादा स्वादिष्ट बनाने के लिए यहाँ पर मैं मैगी मसाला डाल रही हूँ। दोस्तों, आप इसकी जगह पर अपनी मनपसंद कोई भी पास्ता मसाला डाल सकते हैं। यहीं पर थोड़ा सा स्वाद के अनुसार नमक भी डाल देंगे। बस इसे सभी चीज़ों के साथ एक डेढ़ मिनट के लिए और अलट पलट कर लेंगे। डेढ़ मिनट के बाद लीजिए दोस्तों, हमारा होममेड देसी पास्ता बनकर बिल्कुल तैयार है। गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इसकी प्लेटिंग कर लेंगे। एक बात की मैं पूरी गारंटी लेती हूँ, अगर आप किसी को बताएंगे नहीं ना तो कोई बता नहीं पाएगा कि यह पास्ता आपने गेहूं के आटे से बनाया है। और स्वाद इतना ज़्यादा लाजवाब है कि मार्केट का पास्ता छोड़कर आप हमेशा यही बनाना खाना पसंद करेंगे और सभी को खिलाना भी। दोस्तों, अगर आपको गूँथे हुए आटे की कैंडी पास्ते की रेसिपी चाहिए तो स्क्रीन पर आ रही वीडियो पर क्लिक करके देख सकते हैं। Thank you.